Hello students, class 12th accountancy chapter number 4, admission of a new partner. Sum number 17 start कर रहे हैं आज हम, ध्यान दीजिएगा। प्रवीण और प्रवे परेश साझेदार हैं जो थ्री टू टू में लाभ विभाजन करते हैं। वे प्रदीप को साझेदारी में लाभ में एक बट्टा छः भाग के लिए प्रवेश देते हैं, जो ख्याति की प्रीमियम के लिए अठारह हजार रुपये नकद लाता है। निम्नलिखित दशाओं में लाभ हानि का नया अनुपात ज्ञात कीजिए और ख्याति की प्रीमियम का लेखा करने के लिए पंजी प्रविष्टियाँ कीजिए। कंडीशन नंबर वन, यदि प्रदीप एक बट्टा छः भाग पाता है और पुराने साझेदार पुराना अनुपात ही रखते हैं। कंडीशन नंबर दो, यदि प्रदीप अपना भाग पुराने साझेदारों से बराबर बराबर पाता है। कंडीशन नंबर थ्री, यदि प्रदीप अपने भाग का एक बट्टा आठ और तीन बट्टा आठ क्रमशः प्रवीण और प्रवेश से पाता है। और कंडीशन नंबर फोर, यदि प्रदीप पाँच बट्टा फिफ्टी फोर प्रवीण से और दो बट्टा ट्वेंटी सेवन परेश से पाता है। तो इंग्लिश में भी देख लेते हैं एक बार इस सम को हम। Praveen and Paresh are partners sharing profits in the ratio of three to two. They admit Pradeep into partnership for one-sixth share in the profit, who brings rupees 18,000 in cash for premium of, uh, goodwill. Find out new profit sharing ratio and pass entries for recording premium of goodwill in the following cases. First case, if Pradeep gets one-sixth share and the old partners continue the old share. Second, Pradeep gets his share equally from old partners. Third, if Pradeep gets 5 by 8 and 3 by 8 of his share from Praveen and Paresh respectively. And fourth, if Pradeep gets 5 by 54 from Praveen and 2 by 27 from Paresh. तो ये कुछ चार कंडीशंस दी हुई है हमें, जिसके अकॉर्डिंग हमें ये सम सॉल्व करना है और साथ में एंट्रीज बताना है कि गुडविल से रिलेटेड एंट्रीज क्या होंगी इन सब डिफरेंट कंडीशंस में। तो सॉल्यूशन पे आ जाते हैं हम। सॉल्यूशन में हमारी जो सबसे फर्स्ट कंडीशन है वो है if Pradeep gets one sixth share and old partners continue the old share, यानी अगर जो हमारा न्यू पार्टनर है प्रदीप वो वन सिक्स्थ शेयर जो है एंड ओल्ड पार्टनर जो हैं वो अपने ओल्ड शेयर से ही कंटिन्यू करते हैं, तो उस कंडीशन में क्या होगा? सबसे पहले तो हम यहाँ new profit sharing ratio calculate कर लेते हैं सो that uh, हमें क्लियर हो पाए। तो स्टार्ट करते हैं calculation of profit sharing ratio. यहाँ हम ये मान के चलते हैं, मान लो टोटल जो प्रॉफिट है फर्म का वो है one. Okay, let total profit of firm is equals to one and Pradeep's share is one by six. Then what will be the remaining shares of remaining two partners? 1 minus 1 by 6, हम इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा 5 बाय 6। तो 5 बाय 6 जो रिमेनिंग शेयर है उसमें से प्रवीण का और परेश का शेयर हम कैलकुलेट कर लेते हैं। Share of Praveen is equals to five by six का थ्री फिफ्थ पार्ट। ओके, उसका जो पुराना रेशो हमें सम में दिया हुआ है वो दिया है थ्री टू टू। ओके, तो प्रवीण का शेयर हो जाएगा पाँच बट्टा छः इंटू थ्री बट्टा पाँच। हम इसे सॉल्व सॉल्व करेंगे तो पाँच दिया पंद्रह यानी five is five into three is equals to fifteen and six into five is equals to thirty. और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, फाइव से डिवाइड कर देंगे दोनों को हम, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो थ्री बाय सिक्स ये हो गया प्रवीण का शेयर। अब बात करते हैं शेयर ऑफ परेश। तो परेश का शेयर रिमेनिंग बचा जो शेयर है फाइव बाय सिक्स, उसमें परेश का शेयर है टू बाय फाइव, तो हम इंटू कर लेंगे इसका। इंटू करने पे आ जाएगा हमारा, हम फाइव से फाइव कैंसिल भी कर सकते हैं, तो टू बाय सिक्स हमारा शेयर आ जाएगा परेश का। ओके, तो इस तरीके से फर्म का जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्रवीण का थ्री बाय सिक्स, परेश का टू बाय सिक्स एंड जो हमारा न्यू पार्टनर है इट मीन्स प्रदीप, प्रदीप का वन बाय सिक्स। तो new profit sharing of firm हो जाएगा three is to two is to one. अब बात करते हैं हम जर्नल एंट्री की। तो सबसे पहली चीज़ तो जो प्रदीप है वो गुडविल जो है वो कैश के फॉर्म में लेकर आया है, तो सबसे फर्स्ट एंट्री कैश लेकर आने की हो जाएगी यहाँ पर। Cash account debit to premium for goodwill account, premium for goodwill brought in. Eighteen thousand rupees लेकर आया है प्रदीप, तो एटीन थाउजेंड एटीन थाउजेंड दोनों साइड पे आ जाएगा। नेक्स्ट जो हमारी एंट्री है वो हो जाएगी गुडविल के प्रीमियम को ओल्ड पार्टनर्स यानी सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट करना, वो भी उनके सेक्रीफाइसिंग रेशो में। तो premium for goodwill account debit to Praveen's capital account and to Paresh capital account. Premium of goodwill transfer to sacrificing partners capital account. Okay, तो हम जो है अठारह हज़ार टू में डिवाइड करेंगे। आप एटीन थाउजेंड को कैलकुलेट कीजिए एंड थ्री टू टू में डिवाइड करिए। थ्री टू टू में जब हम डिवाइड करेंगे एटीन थाउजेंड को, तो प्रवीण के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा ten thousand eight hundred and Paresh के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। ओके, हमारी सेकंड कंडीशन है यहाँ सम में, if Pradeep gets his share equally from old partners, यानी अगर प्रदीप को ओल्ड पार्टनर्स से जो शेयर है वो इक्वली मिलता है तो उस कंडीशन में हम आ, क्या कैलकुलेशन करेंगे, new profit sharing ratio calculate करेंगे सबके सबसे पहले हम। एंड क्योंकि दोनों ही पार्टनर्स इक्वली सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो गुडविल का अमाउंट डेफिनेटली इक्वली ही शेयर होगा, डिवाइड होगा दोनों के बीच में। तो स्टार्ट करते हैं सेकंड कंडीशन के according sum. First of all calculation of profit sharing ratio. Sacrificing ratio of each partner, दोनों ही पार्टनर हाफ हाफ सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तो वन बाय सिक्स शेयर के लिए प्रदीप इंटर हो रहा है फर्म में, इसका हाफ अगर हम करेंगे तो आएगा वन बाय ट्वेल्व। तो वन बाय ट्वेल्व पार्ट जो है वो प्रवीण सेक्रीफाइस कर रहा है और वन बाय ट्वेल्व जो है वो परेश सेक्रीफाइस कर रहा है अपने शेयर में से। तो हम न्यू रेशियो फाइंड आउट कर लेते हैं। सबसे पहले न्यू रेशियो ऑफ प्रवीण, उसका जो ओल्ड रेशियो था थ्री बाय फाइव, उसमें से हम उसका सेक्रीफाइस यानी वन बाय ट्वेल्व माइनस करेंगे। तो माइनस करने पे हम इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा थर्टी वन बाय सिक्सटी, ये प्रवीण का न्यू रेशियो है। Then हम कैलकुलेट करेंगे न्यू रेशियो ऑफ परेश।
टू बाई फाइव में से हम उसका sacrifice one by twelve minus करेंगे तो सॉल्व करने पे ये आ जाएगा नाइनटीन बाय सिक्सटी। और अब हम बात करते हैं प्रदीप के रेशो की। तो प्रदीप का रेशो हमें दिया हुआ है वन बाय सिक्स शेयर के लिए वो आ रहा है, इंटर हो रहा है फर्म में। अब बाय सिक्सटी, परेश का रेशो हो रहा है नाइनटीन बाय सिक्सटी। तो प्रदीप के रेशो को भी हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, इक्वल कर लेते हैं। तो वन बाय सिक्स में हम इंटू टेन कर लेते हैं, जिससे उसका जो शेयर है वो हो जाएगा टेन बाय सिक्सटी। तो इस टाइप से फर्म का जो न्यू रेशो है वो हो जाएगा thirty one by sixty is to nineteen by sixty is to ten by sixty, यानी thirty one is to nineteen is to sixty. ये न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो हो जाएगा फर्म का। अब बात करते हैं एंट्री की, जनरल एंट्री की। तो सबसे फर्स्ट एंट्री गुडविल को लेकर आने की हो जाएगी। First entry cash account debit to premium for goodwill eighteen thousand rupees, premium for goodwill brought in by new partner. And then इस गुडविल प्रीमियम को हम, अ, दोनों सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स के इक्वल रेशो में डिवाइड कर देंगे। Premium for goodwill account debit to Praveen's capital account and to Paresh capital account, goodwill transfer to capital account. Eighteen thousand, eighteen thousand को हम इक्वली डिवाइड अगर करें, यानी एटीन थाउजेंड डिवाइडेड बाय टू, तो नाइन थाउजेंड नाइन थाउजेंड दोनों के अमाउंट में हम, अ, कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। ओके, तो इस टाइप से ये कंडीशन भी हमारी सॉल्व हो जाएगी। देन थर्ड कंडीशन इसके बाद जो है हमारी वो है if Pradeep gets five by eight and three by eight of his share from Praveen and Paresh respectively. Third condition में हम कंडीशन में, अ, हमें सीधा सीधा बोल रखा है five by eight and three by eight share वो प्रवीण और परेश से, अ, लेता है, तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो हम फाइंड आउट कर लेते हैं। सेक्रीफाइस, सबसे पहले दोनों का सेक्रीफाइस देख लेंगे। Sacrifice of Praveen one by six into five by eight, यानी जो हमारा न्यू पार्टनर है हम उसके प्रदीप, हम उसके शेयर का five by eight and three A by eight निकालेंगे तो सेक्रीफाइस आ जाएगा। Sacrifice of Praveen one by six into five by eight into करेंगे तो आ जाएगा five by forty eight. Sacrifice of Paresh one by six into three by eight, ये आ जाएगा three by forty eight. New ratio of Praveen, Praveen का न्यू रेशो हम ओल्ड रेशो में से उसका सेक्रीफाइस माइनस करेंगे। यहाँ पर ओल्ड रेशो है उसका थ्री बाय फाइव, इसमें से हम सेक्रीफाइस माइनस करेंगे five by forty eight. LCM लेकर हम इसे सॉल्व करेंगे तो प्रवीण का जो न्यू रेशो है वो आ जाएगा 119 डिवाइडेड बाय 240। ऐसे ही हम परेश का न्यू रेशो फाइंड आउट कर लेंगे। Old ratio minus sacrifice, two by five है ओल्ड रेशो, इसमें से माइनस करेंगे सेक्रीफाइस जो कि दिया हुआ है थ्री बाय फोर्टी एट। तो हम इसे कैलकुलेट कर लेंगे, ये आ जाएगा eighty one by two hundred forty. Then Pradeep ratio, Pradeep का रेशो हमें पता है ऑलरेडी वन बाय सिक्स है, बट हम बाकी दोनों पार्टनर्स के न्यू रेशो के साथ इसे मैच करने के लिए फोर्टी से इंटू कर देंगे, यानी one into forty divided by six into forty. तो प्रदीप का न्यू रेशो आ जाएगा फोर्टी बाय टू फोर्टी। तो इस तरीके से तीनों का रेशो हम देखें तो one hundred nineteen by two forty, eighty one by two forty and forty by two forty. Okay, तो फर्म्स का जो न्यू रेशो है वो आ जाएगा one hundred nineteen is to eighty one is to four zero forty. अब हम एंट्री की अगर बात करें तो सबसे पहले तो जो कैश लेकर आ रहा है गुडविल, उसकी एंट्री करेंगे हम प्रदीप। तो फर्स्ट एंट्री हो जाएगी cash account debit to premium for goodwill, premium for goodwill brought eighteen thousand, eighteen thousand. Okay, second entry हमारी सेम अमाउंट चेंज होगा बस, premium for goodwill account debit to Praveen's capital account और to Paresh capital account, premium for goodwill transfer to capital account. तो हम गुडविल को यहाँ पर इनके सेक्रीफाइस यानी फाइव इस टू थ्री के रेशो में डिवाइड करेंगे। तो प्रवीण के कैपिटल अकाउंट में आ जाएगा eleven thousand two hundred fifty and Paresh के कैपिटल अकाउंट में आ जाएगा six thousand seven hundred fifty. Total eighteen thousand premium for goodwill account debit में ट्रांसफर हो जाएगा। तो इसी के साथ हमारी थर्ड कंडीशन कंप्लीट हुई। नेक्स्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी फोर्थ कंडीशन।
फोर्थ कंडीशन है हमारी, if Pradeep gets five by fifty four from Praveen and two by twenty seven from Paresh. तो इस कंडीशन में हम प्रॉफिट शेयरिंग रेशो कैलकुलेट करते हैं सबसे पहले। Calculation of profit sharing ratio, Praveen's new ratio. अब ये तो हमें यहाँ पे इनका सेक्रीफाइस ऑलरेडी दिया हुआ है, तो सीधे न्यू, सॉरी ओल्ड रेशो में से हम सेक्रीफाइस माइनस कर लेंगे। तो प्रवीण का ओल्ड रेशो था थ्री बाय फाइव, तो माइनस करने पे ये आएगा हमारा, सॉल्व करके देखिएगा, one thirty seven divided by two seventy. और परेश का new ratio two by five minus two by twenty seven, तो ये आ जाएगा forty four by one thirty five. तो प्रदीप का न्यू रेशो हो जाएगा वन बाय सिक्स, जिसे हम सिंप्लीफाई कर लेंगे बाद में। पहले हम न्यू रेशो देख लेते हैं फर्म का। तो न्यू रेशो हमारे अकॉर्डिंग फर्म का हो रहा है one thirty seven by two seventy, ratio forty four by one thirty five, ratio one by six. तो इन सभी को हम सिम, सिमिलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। One thirty seven divided by two seventy, ये तो एज it is है। Forty four by one thirty five, इसमें हम टू से इंटू कर देते हैं ताकि सिमिलर हो जाए ये प्रवीण के रेशो से। तो फोर्टी फोर इंटू टू ये हो जाएगा eighty eight and one thirty five into two ये हो जाएगा टू हंड्रेड सेवेंटी। ऐसे ही प्रदीप का जो रेशो है वन बाय सिक्स, इसको भी हम सिमिलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए फोर्टी फाइव से इंटू कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा forty five divided by two hundred seventy. तो इस तरीके से फर्म का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो हो जाएगा one thirty seven is to eighty eight is to forty five. Okay, तो जर्नल एंट्री पे आ जाते हैं हम। हमारी first journal entry same as the three conditions. Cash लाने की, cash account debit to premium for goodwill, premium for goodwill brought by new partner eighteen thousand rupees, eighteen thousand rupees. The next entry वो भी सेम है, बस अमाउंट चेंज होगा। Premium for goodwill account debit to Praveen's capital account and to Paresh capital account. Premium for goodwill transfer to capital account. तो अमाउंट आ जाएगा यहाँ पे एटीन थाउजेंड गुडविल अकाउंट में एंड प्रवीण के कैपिटल अकाउंट में टेन थाउजेंड एंड परेश के कैपिटल अकाउंट में एट थाउजेंड रुपीज। ओके, यहाँ पे जो हमारे अमाउंट है हमने एटीन थाउज़ेंड रुपीज़ को सेक्रीफाइसिंग रेशो में डिवाइड किया है। हमें इस कंडीशन में जो सेक्रीफाइसिंग रेशो दिया था वो सिमिलर फॉर्म में नहीं था। प्रदीप आ, जो है प्रवीण से five by fifty four part ले रहा था और परेश से टू बाय ट्वेंटी सेवन। तो ये five by fifty four is to two by twenty seven ये इनके सेक्रीफाइसिंग रेशो थे और इन्हें इक्वल करने के लिए या तो आप टू बाय ट्वेंटी सेवन में टू का इंटू कर सकते हैं या फिर इवन आप एलसीएम लेकर भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं सेक्रीफाइसिंग रेशो को। तो जब आप सिंप्लीफाई करोगे सेक्रीफाइसिंग रेशो को तो इनका सेक्रीफाइसिंग रेशो जो है वो आ जाएगा प्रवीण एंड परेश का फाइव इस टू फोर। तो यहाँ पे जो एटीन थाउज़ेंड रुपीज़ हैं इन्हें भी फाइव इस टू फोर के रेशो में डिवाइड किया गया है प्रवीण और परेश के कैपिटल अकाउंट्स में। ओके, होप सो आपको समझ। Thank you.